जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा RPF SI plus constable भर्ती 2024 की। मैंने आरपीएफ पर एक वीडियो बनाई कि अगर आप कांस्टेबल पर सेलेक्ट होते हैं तो कैसे जल्दी से जल्दी आप सब इंस्पेक्टर तक पहुंच सकते हैं। इसके लिए मैंने तीन तरीके बताए थे। पहला जो था आपका वो डिपार्टमेंटल एग्जाम, दूसरा जो था वो सीनियरिटी आपकी, और तीसरा जो तरीका था वो था आपका खेल कोटा। खेल कोटे से आप बहुत ही जल्दी अपने बैच से आगे जाकर सब इंस्पेक्टर बन सकते हैं। लेकिन इस पर बच्चों ने कमेंट किया और पूछा कि सर, जब भर्ती दोनों की आई थी तो आपने केवल कांस्टेबल के बारे में क्यों बताया, सब इंस्पेक्टर के बारे में भी बताना चाहिए था कि प्रमोशन सब इंस्पेक्टर का कैसे होता है। तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा और लेकिन धन्यवाद इस बात का देना चाहूँगा क्योंकि आपने मेरी पिछली वीडियो को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, बहुत ज़्यादा लाइक किया। तो आज हम बात करेंगे कि सब इंस्पेक्टर पे अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो कैसे जल्दी से जल्दी आप सर्किल इंस्पेक्टर सॉरी डिप्टी एसपी तक जा सकते हैं। नीली बत्ती जहाँ मिलेगी आपको। लेकिन उससे पहले थोड़ा आपको मोटिवेट करना चाहूँगा। मोटिवेट ये करूँगा कि अगर आप कांस्टेबल पर सेलेक्ट होते हैं, कांस्टेबल पर जब आप सेलेक्ट होते हैं तो जो आपकी पहली सैलरी मिलती है वो होती है 45K, लगभग 45,000 रुपये आपको मिलता है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर आप एसआई सब इंस्पेक्टर के लिए सेलेक्ट होते हैं तो जो पहली सैलरी आपको मिलेगी वो मिलेगी 60,000 के करीब, 60,000 से भी ज़्यादा आपको सैलरी यहाँ मिल। अब यहाँ आप देख सकते हैं दोनों में अंतर क्या है। सिर्फ सैलरी का अंतर नहीं है, अंतर है आपकी लाइफस्टाइल में, अंतर है आपकी सुविधाओं में, अंतर है आपकी सोच में। हर एक चीज़ आपका बदल जाता है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा भत्ते मिलते हैं, बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है, बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी सुविधाएं अगर आप सब इंस्पेक्टर के लिए सेलेक्ट होते हैं, ठीक है। जब कंधे पर 2 स्टार सजते हैं तो उसका मज़ा ही कुछ और रहता है। ये जो 2 स्टार जब लग जाते हैं कंधे पे, इसके लिए लोग बहुत ज़्यादा लालायित रहते हैं और हर एक इंसान चाहता है अगर वो कांस्टेबल पे भी सेलेक्ट होता है तो सोचता है जल्दी से जल्दी सब इंस्पेक्टर कंधे पर स्टार आ जाए, ठीक है। तो आज हम बताएंगे कि अगर आप सब इंस्पेक्टर पर सेलेक्ट होते हैं, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है, अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप सब इंस्पेक्टर के लिए भी फिल करिए और कांस्टेबल के लिए भी फिल करिए, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं प्रमोशन की। अगर आप सेलेक्ट होते हैं सब इंस्पेक्टर के लिए, जिसे हम एसआई बोलते हैं, तो जो आपका पहला प्रमोशन होता है वो होता है इंस्पेक्टर के लिए, और दूसरा प्रमोशन इसके बाद होगा वो होगा सर्किल इंस्पेक्टर के लिए। तीसरा इसके बाद जो प्रमोशन होता है वो होता है जोनल इंस्पेक्टर के लिए, फिर इसके बाद आप बनते हैं डिप्टी एसपी, जिसे बोलते हैं डीवाईएसपी। यहाँ आपको नीली बत्ती मिलती है, ठीक है, सायरन आपके बजा करता है चारों ओर, गाड़ी मिलती है, बंगला मिलता है, नौकर मिलते हैं, सॉरी नौकर नहीं कहूँगा, आपको सहयोगी मिलते हैं काम करने के लिए, साथ में आपके काम करने के लिए आपके साथ हेल्पर आपको दिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ सुविधाएं बहुत ज़्यादा आपकी बढ़ जाती हैं, ठीक है, जब आप डिप्टी एसपी पे सेलेक्ट हो जाते हैं। लेकिन सब इंस्पेक्टर का जो ये प्रमोशन का मैंने ये बताया सीक्वेंस, ये केवल और केवल सीनियरिटी बेस पर है। यहाँ अगर आप सब इंस्पेक्टर पे सेलेक्ट होते हैं तो पहला जो आपका प्रमोशन होता है वो 6 से 8 साल में होता है, तब आप इंस्पेक्टर बनते हैं। फिर इसके बाद सीनियरिटी के बेस पे आप डिप्टी एसपी तक पहुंच जाते हैं। लेकिन यहाँ आपको ध्यान देने वाली बात ये रहेगी कि यहाँ जो सब इंस्पेक्टर कांस्टेबल के लिए तो डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है, विभाग कंडक्ट कराता है डिपार्टमेंटल, लेकिन सब इंस्पेक्टर के लिए कोई भी डिपार्टमेंटल एग्जाम नहीं होता है। सब इंस्पेक्टर केवल और केवल सीनियरिटी पे ही प्रमोशन पाकर डिप्टी एसपी तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसका दूसरा तरीका है कि कैसे आप सब इंस्पेक्टर से डिप्टी एसपी तक बहुत ही जल्दी अपनी बैच से आगे पहुंच सकते हैं। इसका दूसरा तरीका यह है कि जब आप सब इंस्पेक्टर पर सेलेक्ट हो जाइए तो फिर आप अगर कोई खेल खेलते हैं, किसी खेल में आपकी रुचि है तो उस खेल को आप खेलिए। जैसे आप बैडमिंटन खेल रहे हैं, हॉकी खेल रहे हैं, कबड्डी खेल रहे हैं, आप तीरंदाजी करते हैं, आप भाला फेंकते हैं, आप डिस्कस थ्रो करते हैं, आप कोई भी XYZ को भी, लेकिन यहाँ ध्यान आप ये रखिएगा कि वो खेल ऑल इंडिया पुलिस में खेला जाता हो। जैसे उदाहरण मैं आपको बता दूं, एक मेरा फ्रेंड था, वो मलखम खेलता था। मलखम आप यूट्यूब पर या गूगल पर सर्च करके देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि मलखम क्या होता है। मलखम का वो स्टेट लेवल का खिलाड़ी था, बहुत अच्छा मलखम खेलता था, लेकिन ऑल इंडिया पुलिस में मलखम नहीं खेला जाता, जिससे उसका प्रमोशन नहीं हो पाया और वो जहाँ का तहीं, मतलब कि मेरे ही साथ था तो मेरे ही साथ उसका प्रमोशन हुआ वगैरह वगैरह। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कौन सा खेल आपको पसंद है, जिसमें आपकी रुचि हो और वो खेल ऑल इंडिया पुलिस में खेला जाता हो। ऑल इंडिया पुलिस में अगर आप एक बार गोल्ड मेडल ले आते हैं, आप सब इंस्पेक्टर पे भर्ती हुए, एक साल बाद आपकी ट्रेनिंग हो गई एक साल की, ठीक है, 9 महीने से एक साल तक की ट्रेनिंग होती है। आप एसआई से इंस्पेक्टर आपका तुरंत प्रमोशन हो जाएगा। एक साल बाद अगर आप गोल्ड मेडल ले आते हैं ऑल इंडिया पुलिस में तो इंस्पेक्टर पे आपका प्रमोशन हो गया और यहीं से आपका जल्दी से जल्दी प्रमोशन हो जाता है। आप अपने मतलब आपने ये 6 से 8 साल जो होते हैं, 6 से 8 साल एसआई से इंस्पेक्टर बनने में जो 6 से 8 साल लगते हैं, ये आपने कवर कर लिया केवल एक साल में। दूसरा, अगर आप मान लीजिए ऑल इंडिया पुलिस में आपका गोल्ड आ गया, फिर आप जाते हैं वर्ल्ड पुलिस में खेलने के लिए। वर्ल्ड पुलिस में खेलने, वहाँ भी अगर आपने गोल्ड ला लिया अपने खेल में, तो आपका तुरंत सब इंस्पेक्टर से आप इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर से अगले साल में सर्किल इंस्पेक्टर हो जाएंगे। तो यहाँ आपको पहुँचने में, सब इंस्पेक्टर को यहाँ से यहाँ पहुँचने में लग जाते थे लगभग 20 से 25 साल डिप्टी एसपी बनने के लिए। वहीं आप ये जो दूरी है ये केवल और केवल आप पूरी कर सकते हैं इसको 5 से 6 साल में। अब सोचिए कहाँ आप जो है 20 साल लगा रहे हैं डिप्टी एसपी होने के लिए और कहाँ आप 5 से 6 साल कंप्लीट कर रहे हैं। ठीक है, तो इसमें डिपार्टमेंटल एग्जाम होता नहीं, मैंने पहले ही बता दिया, केवल और केवल सीनियरिटी और दूसरा तरीका आपका खेल। तो अगर आप चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी मेरा प्रमोशन हो, अपने बैच से हम कैसे आगे निकलें, तो आपके लिए आपको कुछ ना कुछ तो एफर्ट करना पड़ेगा। तो एफर्ट बस यही कर सकते हैं, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। तो I hope आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। इसके बाद आपको किसी भी तरीके की कोई भी कंफ्यूजन होने वाला नहीं है। फिर भी अगर आपके पास कोई डाउट है, कोई क्वेरी है या कुछ ऐसा है जो आपको समझ में नहीं आया अभी तक, तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, क्योंकि 24x7 मैं आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ। ठीक है, वीडियो कैसी लगी आप ये भी मुझे बताइएगा कमेंट करके। बहुत से बच्चे मुझे बताते हैं कि सर आप कैमरे के सामने देखा करिए, सर आप इधर <laughs> अच्छा लगता है जब आप मुझे बताते हैं तो लगता है कि हम और आप एक दूसरे से कनेक्ट हैं, इंटरेक्ट हैं, तभी मज़ा आता है काम करने में, जब लगता है कि सामने वाला भी हमसे उतना ही प्रभावित है जितना कि मैं उसके लिए डेडिकेट हूँ। ठीक है, तो चलिए, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।